Hello friends, welcome to my new video. So guys, जैसा कि आपने थंबनेल पर पढ़ ही लिया होगा, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अपनी बैटरी की बचत कैसे करें। दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी बैटरी नहीं ज़्यादा टिक रही है और एक दिन चलती है तो एक दिन के बजाय आप आपकी बैटरी जो है दो दिन चलेगी। तो कुछ ऐसी सेटिंग मैं चार सेटिंग आपको बताने वाला हूँ। अगर उन सेटिंग को आप फॉलो करते हैं तो फॉलो करते ही आपकी बैटरी की बचत होगी, जो कि आप एक घंटे में या आपकी बैटरी बिल्कुल नहीं टिकती है। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आप पूरी देख लेते हैं शुरू से एंड तक तो आप अपनी बैटरी को दो दिन चला सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर साथ ही गाइस और भी सेटिंग में आपको जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड से शुरू तक देखिए, शुरू से एंड तक, और तभी आपके समझ में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने गूगल में जाना है, गूगल फ़ोटो में ये सभी के मोबाइल में ऐप्स दिया रहता है नॉर्मली, और यहाँ पर आपको गूगल फ़ोटो पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप गूगल फ़ोटो पर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो भी आपका डाटा होता है, यानी जो भी फ़ोटो वीडियोस सभी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे सिंपली दोस्तों। तो ये सभी के में ऐप्स होता है नॉर्मली, तो यहाँ पर जो भी आपका डाटा आता है सब इसी के अंदर इकट्ठा होता है। तो दोस्तों क्या होता है कई बार कि यहाँ पर आपके जो गैलरी में वीडियोस होते हैं वो ऑटोमेटिकली ही आ, चलने लगते हैं। जो वीडियोस होते हैं वो ऑटोमेटिकली ही चलने लगते हैं, और उससे आप क्या आता है, आपकी बैटरी तो जाती है, साथ में जो आपका मोबाइल का डाटा है वो भी जाता है, यानी एमबी जो भी होती है वो भी साथ में खर्च होती है। और आप इंटरनेट को जैसे आप जैसे ही मोबाइल को चालू करते हैं तो पचास परसेंट तो डाटा आपका ऐसा ही यूज हो जाता है। तो उस सेटिंग को आपको कैसे बंद करना है और कहाँ से बंद करना है तो मैं वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड से शुरू तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे कि आप गैलरी में खोलते हैं तो यहाँ पर वीडियोस वगैरह चलने लगती हैं ऑटोमेटिकली, जो इसका बैकग्राउंड वो चलने लगता है। तो दोस्तों उसको आपको कैसे बंद करना है, तो यहाँ पर आपको प्रोफाइल पर अपनी क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर फ़ोटो सेटिंग में आपको जाना है, और फ़ोटो सेटिंग में जाने के बाद यहाँ बैक अप एंड सिंक, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल डाटा यूजेस, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपका जो होगा दस एम बी पर होगा या तीस एम बी पर होगा, जैसे कि यहाँ पर आपका तीस एम बी पर होगा और ये नोटिफिकेशन ऑन होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इन दोनों को ऑफ कर देना है और यहाँ पर आपको नो डाटा पर क्लिक कर देना है। अगर आप नो डाटा पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से आपकी गैलरी में जो फ़ोटोज़ और वीडियोस होती हैं वो चलना बंद हो जाएंगे और उससे आपका जो डाटा ख़त्म होता है, बैटरी ख़त्म होती है, वो भी ख़त्म होनी बंद हो जाएगी। तो दोस्तों दूसरी सेटिंग में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, जो कि यहाँ पर बैकअप डिवाइस फोल्डर्स, यानी इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे कि कोई भी आप व्हाट्सअप या Instagram कोई भी चलाते हैं तो वहाँ पर जो भी वीडियो अपलोड्स होते हैं, आप अपलोड करते हैं डायरेक्टली आपके इस गूगल फ़ोटो के अंदर ऐड आ जाती हैं। तो दोस्तों अगर आप उनको डायरेक्टली वहाँ से अगर ऐड होती हैं तो वहाँ से आपकी जो है बैटरी की ज़्यादा खपत होती है और आप जानते हैं अपलोड होने में कितना टाइम लगता है, कितनी बैटरी खर्च होती है और कितना डाटा खर्च होता है। तो दोस्तों जो भी आप वहाँ पर यूज करते हैं तो यहाँ से सिंपली इसको यहाँ से ऑफ कर देना है। जैसे कि यहाँ मैं जी बी व्हाट्सअप में चलाता हूँ और जी बी व्हाट्सअप की वीडियो है वो भी आती हैं, तो मैंने सभी को यहाँ से ऑफ कर रखा है। मैं अभी अपनी बैटरी की बचत कर रहा हूँ। अगर आप अपनी बैटरी को दो दिन चलाना चाहते हैं तो वहाँ यहाँ से आपको नोटिफिकेशन को ऑफ कर देना है। और तीसरी सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी सिंपली। तो यहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को सिंपली मिल रहा है और यहाँ पर सजेशंस रिलेशंस, आप अगर कोई भी मतलब फ़ोटो को रिलेशंस में फिक्स करना चाहते हैं यानी आ, सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसे ऑन नहीं करना है। जैसे कि आप किसी के पास आपकी जीमेल ऐड होती है और आप इसे ऑन कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली इसे वहाँ पर उसकी जीमेल के में आपकी फ़ोटो पहुँच जाएगी। तो दोस्तों यहाँ से इसे ऑफ कर देना है। और यहाँ पर ऑप्शन दिया होगा, ये एक पार्टनर शेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। सिंपली अगर आपके में इस तरह का है तो ठीक है, अगर आपके में यहाँ से कोई भी आपको जीमेल वगैरह देखने को मिल रही है किसी की तो आप सतर्क हो जाइए, क्योंकि वो जो भी आपका डाटा है यानी जो भी आपकी वीडियोस फ़ोटोज़ हैं वो उसके जीमेल पर जा रही होंगी और फिर आप कहते हैं कि मेरी फ़ोटो इनके पास कैसे पहुंच गई। तो दोस्तों यहाँ से उसके जीमेल को डिलीट कर देना है, उसे यहाँ पर नहीं रखना है। अगर आपका किसी भाई बंधु या किसी का यहाँ पर जीमेल है तो वहाँ पर जो भी आपकी इसमें फ़ोटोज़ होती हैं, वीडियोस होती हैं वो उसके में चली जाएंगी, तो उसको यहाँ पर नहीं रखना है। और चौथी सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि आपके मोबाइल सेटिंग में है, मोबाइल सेटिंग के अंदर है। तो यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको बैटरी परफॉर्मेंस का ऑप्शन देखने को सिंपली मिल रहा है दोस्तों। तो यहाँ में आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, यानी कि जब भी आप चार्जिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है ये ग्रीन कलर की लाइट देखने को मिलती होगी। तो दोस्तों यहाँ से आपको ऑन कर देना है और अगर इन्हें यहाँ पर आप ऑन कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं सत्ताईस घंटा पाँच मिनट में बैटरी चलने वाली है, और इसे ऑफ कर देते तो यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह घंटे छत्तीस मिनट बैटरी चलेगी। अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर सत्ताईस घंटे तो दोस्तों इस सेटिंग को आपको फॉलो कर लेना है। अगर इतनी सेटिंग आप फॉलो कर लेते हैं तो बैटरी आपकी, मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ, जो कि आपकी बैटरी एक दिन चलती थी वो वो दो दिन चलेगी बैटरी। और साथ ही गाइज आपके मोबाइल भी हैंग होने से बचेगा, मोबाइल भी जो है आपका हैंग होने से बचेगा और बैटरी की बचत होगी और डाटा भी सेव रहेगा। जो कि आप मोबाइल चलाएं या ना चलाएं, बस ऐसे ही लाइट वाइट जलाते हैं या खोलते हैं तब भी आपका डाटा यूज़ हो जाता है पचास परसेंट। तो आई होप आज की वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।